अब चलते हैं जी एट्थ एंड नाइन्थ क्वेश्चन, और इसी के साथ हमारा यूनिट टू और SSION 1 पूरा कंप्लीट हो जाएगा। एट नाइन्टी नंबर पेज पे अभी हम इस, ये मैं अभी बेटा 95 तक डन कर दूंगी, ठीक है। फिर हम चलेंगे यूनिट टू SSION 2 और लास्ट है ये, बस थोड़ा सी और है। अभी हमारा चल रहा है यूनिट टू का SSION 1, और सारा कुछ मैंने प्लेलिस्ट में सीक्वेंस वाइज अपलोड कर दिया है। चलिए जी, एट्थ, दांतों की देख, दांतों की देखभाल क्यों जरूरी है, दांतों की देखभाल कैसे करें? आंसर, स्वस्थ दांत प्राप-, प्राप्त करने के लिए जीवन भर देखभाल की आवश्यकता होती है। यहाँ तक कि अगर आपको बताया गया है कि आपके दांत अच्छे हैं तो उनकी देखभाल करने और समस्याओं को रोकने के लिए हर दिन सही कदम उठाना महत्वपूर्ण है। इसमें सही ओरल केयर उत्पाद प्राप्त करने के साथ साथ अपनी दैनिक आदतों के प्रति सचेत रहना भी शामिल है। देखिए हेडिंग्स से पॉइंट्स बना के दिए हुए हैं। अपने दांतों को ब्रश किए बिना बिस्तर पर न जाएं। यह कोई रहस्य नहीं है कि सामान्य सिफारिश दिन में कम से कम दो बार ब्रश करने की है। फिर भी हम में से कई लोग रात में अपने दांत ब्रश करने की अपे-, अपेक्षा करते रहते हैं, लेकिन सोने से पहले ब्रश करने से दिन भर जमा होने वाले कीटाणु और प्लाक से, अ, छुटकारा मिल जाता है। ठीक से ब्रश करें। सेकंड हेडिंग, आप जिस तरह से ब्रश करते हैं वह भी उतना ही महत्वपूर्ण है। वास्तव में अपने दांतों को ब्रश करने का खराब काम करना लगभग उतना ही बुरा है जितना कि ब्रश न करना। अपना समय लें। पट्टिका को हटाने के लिए टूथब्रश को कोमल गोलाकार गतियों में घुमाएं। बिना हटाए प्लाक सख्त हो सकता है, जिससे कैलकुलस बिल्डअप और, और मसूड़ों की सूजन, शुरुआती मसूड़ों की बीमारी हो सकती है। थर्ड हेडिंग, अपनी जीभ की अपेक्षा ना करें। आपकी जीभ पर प्लाक भी ब-, अ, जम सकता है। प्लाक मतलब जैसे येलो येलोइश सा कुछ या फिर मैल टाइप में कुछ भी। इसमें से न केवल मुंह से दुर्गंध आ सकती है बल्कि इससे अन्य मौखिक स्वास्थ्य समस्याएं भी आ सकती हैं। हर बार जब आप अपने दांत ब्रश करते हो तो अपनी जीभ को धीरे से ब्रश करें। फ्लोराइड टूथपेस्ट का प्रयोग करें। ऑलमोस्ट सभी टूथपेस्ट में फ्लोराइड ही पाया जाता है, बट फिर भी कुछ परसेंटेज देख लीजिए जिसमें मिनिमाइज्ड हो वो यूज़ करना चाहिए। जब टूथपेस्ट की बात आती है तो वाइ-, वाइटनिंग पावर और फ्लेवर की तुलना में देखने के लिए अधिक महत्वपूर्ण तत्व होते हैं। कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि आप कौन सा संस्करण चुनते हैं, सुनिश्चित करें कि इसमें, इसमें फ्लोराइड है। जबकि फ्लोराइड स्वास्थ्य के लिए अन्य क्षेत्रों को कैसे प्रभावित करता है इस बारे में चिंतित लोगों द्वारा जांच के दायरे में आ गया है। यह पदार्थ मौखिक स्वास्थ्य में मुख्य आधार बना, बना हुआ है। ऐसा इसलिए है क्योंकि फ्लोराइड दांतों की सड़न के खिलाफ एक प्रमुख बचाव है। यह उन कीटाणुओं से लड़कर काम करता है जो सड़ने का कारण बन सकते हैं, साथ ही आपके दांतों के लिए एक सुरक्षात्मक अवरोध प्रदान करते हैं। फिफ्थ, फ्लॉसिंग। फ्लॉसिंग होता है जैसे धागा वगैरह हम मारते रहते हैं ना अपने टीथ में, फ्लॉसिंग करना, ठीक है। इसके छोटे छोटे टूल्स प्लास्टिक के बॉक्स भी आता है, उससे भी कर सकते हैं, थ्रेड आता है प्लास्टिक का, उससे खींच के भी कर सकते हो दांत वगैरह। जैसे हम धागा अपने दांतों में डाल के कुछ फंस जाता है उससे निकालते हैं। फ्लॉसिंग को ब्रश कर, करने जितना ही महत्वपूर्ण समझे। बहुत से जो नियमित रूप से ब्रश करते हैं वे फ्लॉस करने की उपेक्षा करते हैं। फ्लॉसिंग केवल भोजन या ब्रोकली के छोटे टुकड़े प्राप्त करने के लिए नहीं है जो आपके दांतों के बीच फंस जाते हैं, जैसा कि जोनाथन श्वार्ट्ज डीडीएस बताता है। यह वास्तव में मसूड़ों को उत्तेजित करने, पट्टिका को कम करने और क्षेत्र में सूजन को कम करने में मदद करने का एक तरीका है। आप भी कोई भी कर सकता है फ्लॉसिंग का किट लाकर मार्केट से या कुछ पीसीज लाकर उससे फ्लॉसिंग कर सकते हैं। सेवन्थ, माउथ वॉश पर विचार करें। विज्ञापन अच्छे मौखिक स्वास्थ्य के लिए माउथ वॉश को आवश्यक बनाते हैं, लेकिन बहुत से लोग उन्हें छोड़ देते हैं क्योंकि वे नहीं जानते कि वे कैसे काम करते हैं। श्वार्ट्ज का कहना का कहना है कि माउथ वॉश तीन तरह से मदद करता है। ये यह मुंह में एसिड की मात्रा को कम करता है, मसूड़ों के अंदर और आसपास के क्षेत्रों को साफ करता है और दांतों को फिर से खनिज करता है। माउथ वॉश चीज़ों को संतुलन में लाने में मदद करने के लिए एक सहायक उपकरण के रूप में उपयोगी होता है। एट्थ पॉइंट देखिए, अधिक पानी पिए। पानी आपके समग्र स्वास्थ्य के लिए सबसे अच्छा पेय बना हुआ है, जिससे मौखिक स्वास्थ्य भी शामिल है। इसके अलावा एक नियम रूप में श्वार्ट्ज हर भोजन के बाद पानी पीने की सलाह देते हैं। यह ब्रश के ब्रश के बीच चिपचिपा और अम्लीय खाद्य पदार्थों और पेय पदार्थों के कुछ नकारात्मक प्रभावों को धोने में मदद कर सकता है। नाइन्थ, कुरकुरे फल और सब्जियां खाएं। खाने के लिए तैयार खाद्य पदार्थ सुविधाजनक होते हैं, लेकिन जब आपके दांतों की बात आती है तो शायद इतना नहीं। ताज़ा कुरकुरे उत्पाद खाने से न केवल अधिक स्वास्थ्य फाइबर होता है, बल्कि यह आपके दांतों के लिए भी अच्छे, सबसे अच्छा विकल्प है। टेंथ, मीठा और अम्लीय खाद्य पदार्थ सीमित करें। अंत में चीनी मुंह में एसिड में बदल जाती है और तो जो तब आपके दांतों के इनेमल को नष्ट कर देती है। ये एसिड कैविटी का कारण बनती है। अम्लीय फल, चाय और कॉफ़ी भी दांतों के इनेमल को खराब कर सकते हैं। हालांकि जरूरी नहीं है कि आपको ऐसे खाद्य पदार्थों से पूरी तरह परहेज करना पड़े, लेकिन सावधान रहने में कोई हर्ज नहीं है। इलेवेंथ पॉइंट, साल में कम से कम दो बार अपने दांत दांत चिकित्सक से मिले, डेंटिस्ट से यानी कि। आपकी अपनी दैनिक आदतें आपके संपूर्ण मौखिक स्वास्थ्य के लिए महत्वपूर्ण है। फिर भी यहाँ तक कि सबसे कर्तव्यनिष्ठ ब्रश करने वाले और फ्लोसर्स को भी नियमित रूप से एक दंत चिकित्सक को देखने की आवश्यकता होती है। कम से कम आपको अपने दंत चिकित्सक से साल में दो बार सफाई और जांच के लिए जाना चाहिए। न केवल एक दंत चिकित्सक पथरी को हटा सकता है और गुहाइयों को की तलाश कर सकता है, बल्कि वे संभावित मुद्दों को भी देख पाएंगे और उपचार समाधान प्रदान कर सकेंगे। चलिए बेटा नाइन्थ क्वेश्चन भी देख लीजिए। नाइन्थ इसका लास्ट क्वेश्चन है।
उदाहरणों की सहायता से धीरज विकास की अंतराल प्रशिक्षण पद्धति की चर्चा कीजिए। एंडोरेंस डेवलपमेंट इंटरवल ट्रेनिंग की चर्चा कीजिए। धीरज विकास की अंतराल प्रशिक्षण पद्धति सिस्टम का नाम अंतराल या आराम की अवधि से आता है। तेज दौड़ने के बीच यह विधि सप्रयास और पुनः प्रकाशित सिद्धांत पर आधारित है। इसका मतलब है कि प्रशिक्षण के दौरान निर्दिष्ट कसरत के बीच कुछ वसूली अवधि दी जाती है ताकि धावक ठीक हो जाए, नाड़ी की दर बढ़ जाती है, रक्तचाप बढ़ जाता है और अपशिष्ट उत्पादों जैसे लैक्टिक एसिड और सी ओ टू आदि के संचय में भी वृद्धि होती है। उदाहरण के लिए अधिकतम गति के साथ 300 मीटर दोहराना हृदय गति 180 बीट प्रति मिनट तक जाती है और धीमी जॉगिंग या वॉक के साथ 100 मीटर और फिर से अगले दोहराव के लिए तैयार हो जाए। अगला दोहराव तब तब तक नहीं दिया जाता जब तक कि पल्स प्रति मिनट 110 स्ट्रीट पर वापस न आ जाए। अंतराल प्रशिक्षण का मुख्य उद्देश्य एक एथलीट की क्षमता में वृद्धि करना और एनारोबिक प्रदर्शन में सुधार करना है, सुधार लाना है। अंतराल विधि चार चरणों पर आधारित है। Very very important and interesting question. काम की गति, वसूली की गति, वसूली की अवधि, काम की अवधि, दोहराव की संख्या। उपयुक्त।